Quick estimate print in a Tally business में किराना, general stores and retail shops के लिए ये मॉडल एक्सेलेंट परफेक्ट है। यानी कि बिजनेस में क्या होता है, पहले जो एस्टिमेट डालते हैं उसके बाद में ओरिजिनल इनवॉइस बनाते हैं। ये मॉडल भी इसी तरह से हम बनाया है। जैसे देखिए यहाँ पे मेरे पास एक कंपनी है और यहाँ पे कुछ आइटम्स भी है, मैं दिखा देता हूँ। So these are items around, इसके बाद वन थाउजेंड आइटम्स है और इस बंदे को पहले एस्टिमेट प्रिंट करना है, उसके बाद में आप वो बंदा इनवॉइस बना लेता है। सो, इसके लिए हमने बनाया है मल्टी मेमो एंट्री। सो, जैसे ये एंट्री ओपन होते ही सो स्क्रीन इस तरह से हमें दिखेगा। सो, यानी पहले पर्टिकुलर, उसके बाद क्वांटिटी एंड रेट। जैसे देखिए हमारे पास यहाँ पे कुछ आइटम्स है, जैसे आइटम सेलेक्ट कर दिया ये क्वांटिटी के ऊपर जाके खड़ा हो जाता है। सो, मैं यहाँ पे एक क्वांटिटी डाल देता हूँ और उसके बाद रेट और उसके बाद दूसरा आइटम। इस तरह से मैंने कुछ आइटम्स ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद नीचे हमें देख हमें मिल जाता है और पेमेंट का टाइप यू पी आई payment और कैश पेमेंट। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कैश पेमेंट ही रहता है। अगर बंदे को यू पी आई पेमेंट करना है तो ये एक स्पेस मार के वहाँ पे अमाउंट डालना डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे कस्टमर का नाम पूछ लेता है और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ रुचि। जैसे मैंने एंटर कर दिया, so it's a print, simplest invoice print की जैसे आ जाएगा। देखिए इस कंपनी में यहाँ पे हमारा खाली कंपनी का शॉर्टकट नेम, ग्लोसरी और पार्टी का नाम, और यहाँ पे रीजनल लैंग्वेज के हिसाब से हमारा जो प्रोग्राम बनाया है, मतलब हिंदी, तेलुगु, कन्नड़ा और आप जो भी जो रीजनल लैंग्वेज है ना उस तरह से अलियास का नाम यहाँ पे मिल जाता है। सो, और यहाँ पे पेमेंट का कैसे है, यू पी आई कैसे हुआ है, बैलेंस कितना है, सो ये सभी यहाँ से मिल जाएगा। जैसे प्रिंट होते ही नेक्स्ट आइटम नेक्स्ट प्रिंट करने के लिए ये रेडी हो जाता है। और नेक्स्ट सेक्शंस के लिए मैं टाइप करता हूँ कुछ ऐसे आइटम और यहाँ पे मैं यहाँ पे वन फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे डाल दिया और हंड्रेड रुपीज़ बाकी का चेंज मैंने यहाँ डाल दिया और यहाँ पे कस्टमर का नाम रवि। जैसे प्रिंट होते ही अब यहाँ पे देखिए, सो रवि ने अब जो खरीदा है और उसका U P I one fifty rupees, cash tender hundred, balance fifty rupees, इस तरह से वो ट्रांसैक्शन ही कंप्लीट हो चुका है। सो ये सभी ट्रांसैक्शंस एक मेमोरेंडम में सेव हो चुका है। देखिए सभी मेमोरेंडम में सेव हो चुका है। अब आके इस मेमोरेंडम को ओरिजिनल इनवॉइस में कन्वर्ट करने के लिए हम ऑप्शन नीचे डिस्प्ले मेनू में नीचे ऑप्शन ये दिया है मेमो रिपोर्ट। इसके अंदर जाते ही हमारा जो रिपोर्ट है ना memo report from the date of से मैंने पूछ लेगा। अगर समझ लीजिए आज का डेट है ट्वेंटी टू वन और ट्वेंटी टू वन के लिए मैं एंटर कर देता हूँ और मेरा ट्रांसैक्शन सभी यहाँ पे आ गया। अब इस रुचि जो है ना, रुचि को मैं ओरिजिनल इनवॉइस के जैसे कन्वर्ट करना चाहता हूँ। जैसे सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे क्रिएट पोस्ट कर दिया। ऐसे करने के बाद सो ये जो देखिए अब मैं डे बुक में जाके देखता हूँ, यहाँ पे एक पोस्ट वोचर भी बन। सो इस तरह जी एस टी के हिसाब से ये पोस्ट वोचर भी यहाँ पे प्रॉपरली बन। सो ये है हमारा क्विक एस्टिमेट प्रिंट वाला। Thank you.